CBSE worlds में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम class 6 मैथमेटिक्स का थर्ड चैप्टर जिसका नाम है playing with numbers, उसकी exercise 3.2 डिस्कस करेंगे। इससे पहले की जो एक्सरसाइज और ट्राई दीज के क्वेश्चंस की वीडियो है वो अपलोड हो चुकी है। जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी चैप्टर वाइज, वहाँ से आप देख सकते हो। तो पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, what is the sum of any two, ये वाले पार्ट में कह रहा है Odd numbers, यानी किसी भी दो Odd नंबर को ऐड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा। एक Odd नंबर, दूसरा Odd नंबर, इसको ऐड करेंगे क्या मिलेगा, ये आपको बताना है। तो ये चीज़ मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि आप एग्जाम्पल लेके कर लिया करो। कोई एग्जाम्पल ले लो, जैसे दो Odd नंबर को ऐड करना है ना, क्या मिलेगा ये हमको पता करना है। तो एक Odd नंबर चलिए हम 3 ले लेते हैं, दूसरा Odd नंबर हम 5 ले लेते हैं, इसको ऐड करोगे आपको क्या मिलेगा, 8 मिलेगा। और 8 क्या है, एक even नंबर है। कोई और भी ले सकते हो आप, 7 ले लो और 11 ले लो, ठीक है, ये दोनों Odd numbers हैं, तो आपको क्या मिलेगा, 18 मिलेगा। और 18 भी आपका क्या है, even है। तो कोई सा भी एग्जाम्पल लेकर आप देखोगे हमेशा आपको क्या पता चलेगा कि दो Odd numbers को ऐड करेंगे तो हमको एक even नंबर मिलेगा। तो ए वाले पार्ट का आंसर क्या हो जाएगा, even नंबर। बी वाले पार्ट की बात कर लें, किसी दो even नंबर को ऐड करोगे तो क्या मिलेगा, यानी even को even के साथ ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा ये पता करना है। तो कोई सा दो even नंबर आप ले लो, जैसे हमने 2 ले लिया और 6 ले लिया, तो इसको ऐड करोगे तो आपको 8 मिलेगा और 8 क्या है आपका even है। और भी कोई नंबर आप लेकर ट्राई कर सकते हो, हमने 4 ले लिया और चलिए 10 ले लिया, तो 4 और 10 ऐड करेंगे तो आपका 14 आएगा और 14 आपका क्या है, even है। तो किसी भी दो even नंबर को ऐड करेंगे तो हमको हमेशा even नंबर मिलेगा। ऊपर वाला भी हमने क्या देखा था, किसी भी दो Odd नंबर को ऐड करेंगे तो हमेशा हमको even नंबर मिलेगा। और एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि किसी भी Odd नंबर को even नंबर के साथ ऐड करो या even को odd के साथ कर लो, कैसे भी कर लो, तो हमेशा आपको एक Odd नंबर मिलेगा। इसका भी एक एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ। जैसे कोई Odd नंबर आपने 3 ले लिया, even आपने ले लिया 2, इसको ऐड करोगे क्या आएगा, 5, और 5 आपके क्या है, odd है। तो ये एक रूल की तरह भी आप याद रख सकते हो। ये तीनों चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। Odd को ऐड odd के साथ ऐड करोगे तो even मिलेगा, even को even के साथ ऐड करोगे तो even मिलेगा, लेकिन odd और even को ऐड करोगे तब आपको odd मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। सेकंड वाले की बात कर लेते हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट True है कौन सा False है। ए वाले की बात कर लें, sum of 3 odd number is even, क्या ये बात सही है? यानी हमारे पास 3 Odd numbers हैं, इनको ऐड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा। तो ऊपर देखो, इसीलिए मैंने आपको रूल बता दिया था। अब इसी ट्रिक से आप कर सकते हो कि दो Odd को ऐड करोगे तो आपको even मिलेगा, यानी इन दो को अगर हमने ऐड कर लिया तो हमको even मिलेगा, और फिर ये बच्चा जो odd इसके साथ ऐड कर दो तो even और odd को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, जैसे मैंने बताया था आपको एक Odd नंबर मिलेगा। तो ये कह रहा है even, तो यहाँ से हो जाएगा ये False. एग्जाम्पल लेके भी मैं आपको बता सकता हूँ, यहाँ पर एग्जाम्पल लेके भी आप ट्राई कर सकते हो कि तीन Odd numbers हमको लेने हैं। तो चलिए एक हमने 3 ले लिया, एक 5 ले लिया और एक 7 ले लिया। तो 3 प्लस 5 आपका 8 होता है, 8 और 7 आपका 15 होता है। तो 15 क्या है आपका, odd है, और हमसे कह रहा है कि even, तो False होगा, ठीक है। बी में कह रहा है the sum of two odd numbers and one even number is even. कहने का मतलब ये है कि दो Odd नंबर को ऐड कर लो और एक even को ऐड कर लो तो क्या आपको even मिलेगा, क्या ये बात सही है?
अब देखो जो रूल मैंने आपको सिखाया वो यहाँ पर देखो कितना काम आ रहा है। Odd को odd के साथ ऐड करेंगे तो even मिलेगा, तो odd और odd को ऐड कर लोगे तो even मिलेगा, और फिर ये बच्चा even इसको ऐड कर लोगे तो even और even को ऐड करेंगे तो हमको even ही मिलेगा, यानी ये बात हमारी सही है। यहाँ पर भी हमको even कह रहा है तो ये True होगा। एग्जाम्पल से मैं ये चीज़ आपको बता सकता हूँ। दो कोई Odd नंबर ले लो, जैसे हमने थ्री ले लिया और फाइव ले लिया, एक even ले लेते हैं, चलो हम टू ले लेते हैं, तो थ्री प्लस फाइव आपका क्या होता है, एट होता है, एट प्लस टू आपका टेन होता है और टेन आपका even तो है। तो यहाँ से भी आपने चेक कर लिया, ठीक है, रूल से भी और एग्जाम्पल से भी। सी वाले में कह रहा है the product of three odd number is odd. तो कोई सा तीन Odd नंबर हम ले लेते हैं, जैसे हमने ले लिया थ्री और फाइव ले लिया और सेवन ले लिया। थ्री फाइव ज़ा आपका फिफ्टीन होता है। अब फिफ्टीन और सेवन क्या होता है, फिफ्टीन सेवन ज़ा आपका होता है वन जीरो फाइव। तो वन जीरो फाइव आपका क्या है, odd है। यहाँ भी हमको कह रहा है कि अगर तीन Odd नंबर को ऐड करेंगे तो हमको odd मिलेगा, तो ये मिल रहा है, यानी ये बात हमारी सही है, True है। अब इसको एज अ रूल भी आप याद रख सकते हो कि तीन odd को हमने मल्टीप्लाई कर दिया, उसका प्रोडक्ट निकाला तो हमको हमेशा odd मिलेगा, ठीक है। अब डी वाले में क्या कह रहा है, अगर कोई even नंबर है उसको हम टू से डिवाइड करें, the quotient is always odd. तो जो क्वोशेंट हमको मिलेगा वो हमेशा odd होगा। तो चलिए चेक करके देख लेते हैं। कोई even नंबर हमने ले लिया, जैसे मान लो हमने ले लिया फोर्टीन, इसको टू से डिवाइड करेंगे तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन आ जाएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, सेवन, जो कि odd है। अब आप लगा दोगे कि बात तो सही है, odd आ रहा है, लेकिन यहाँ देखो क्या है, ऑलवेज हमेशा odd रहेगा। तो क्या हमेशा रहेगा? कोई और एग्जाम्पल लेके भी देख लो। चलो हम सिक्सटीन को डिवाइड करके देखते हैं, टू एट ज़ा सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है, ये जीरो। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या आ रहा है, एट आ रहा है, और एट हमारा क्या होता है, even होता है। तो odd भी आ सकता है, even भी आ सकता है। यहाँ पर कह रहा है हमेशा odd आएगा, तो ये बात नहीं, हमेशा नहीं आएगा, कभी odd आएगा कभी even आएगा। हमने देख लिया दो एग्जाम्पल लेके, एक में odd आ रहा था, एक में even आ रहा था, तो ऑलवेज नहीं होगा, हमेशा नहीं होगा, तो ये आपका False हो गया, ठीक है। तो यहाँ भी थोड़ा सा ध्यान देना कि जहाँ पर ऐसा कह रहे हैं ना कि सिर्फ ऐसा ही होगा, तो आप एक दो एग्जाम्पल और लेकर देख लो, ठीक है। ई वाले पार्ट में है all prime numbers are odd. तो आप देखो चैप्टर पढ़े होगे तो ऊपर ही आपको दिया हुआ है कि टू आपका एक ऐसा Prime number है जो कि even होता है, तो सारे ही Prime number odd नहीं होते। टू जो है वो आपका Prime number है लेकिन वो even है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये बात आपकी False है। एफ वाले पार्ट में कह रहा है prime numbers do not have any factors. तो भाई Prime number के कोई फैक्टर नहीं होते, ऐसी बात नहीं है, एग्जैक्टली टू फैक्टर होते हैं, लिखा हुआ है डिफिनीशन में, चैप्टर में आप देख सकते हो पीछे। तो ये बात आपकी False है। जी वाले स्टेटमेंट में कह रहा है sum of two prime numbers is always even. कोई भी दो Prime number ले लो, उसको जब ऐड करोगे तो वो हमेशा even रहेगा। तो हमेशा वाले में आप ध्यान देना, कोई एक एग्जाम्पल लेके बैठना जाना। जैसे मान लो हमने ले लिया एक Prime number आपका थ्री, दूसरा ले लिया हमने फाइव, तो क्या आ जाएगा आपका एट आ जाएगा, और एट क्या है आपका even है। तो आपने देखा तो कह दिया True, लेकिन यही गलती हो जाएगी ऑलवेज वाले में, जैसे मैंने बताया थोड़ा ध्यान देना। एक और एग्जाम्पल ले लो, जैसे चलो हम ले लेते हैं टू प्लस थ्री ले लेते हैं तो आपका आएगा फाइव और फाइव हमारा odd है। तो देखो कहानी बदल गई ना, इवन तो आ रहा है एक केस में, लेकिन एक केस में odd भी आ रहा है, तो ऑलवेज इवन नहीं होगा। अब यहाँ पर कहानी क्या हो इसको थोड़ा समझते हैं। तो यहाँ वही रूल लगेगा जो मैंने आपको ऊपर सिखाया कि थ्री और फाइव क्या है, आपके odd हैं, और odd और odd को ऐड करेंगे तो हमको क्या मिलता है, इवन मिलता है। इसीलिए देखो हमको यहाँ पर इवन मिल रहा है। वहीं अगर टू और थ्री की बात करें तो टू तो हमारा इवन है और थ्री हमारा odd है, और इवन odd या odd इवन को हम जब ऐड करते हैं तो हमेशा हमको odd मिलता है। तो यहाँ कह रहा है हमेशा इवन मिलेगा तो हमेशा नहीं मिलेगा, ये आपका False हो गया। इवन तब मिलेगा जब दोनों प्राइम नंबर जो आपने लिए हैं वो odd होंगे। अगर कोई एक इवन प्राइम नंबर आपने ले लिया और एक odd ले लिया तो उस केस में आपको odd मिलेगा, ठीक है। एच वाले स्टेटमेंट की बात कर लें, two is the only even prime number, तो ये बात सही है, ये स्टेटमेंट लिखा भी है ऊपर। स्टेटमेंट आई है all even numbers are composite numbers, जितने भी इवन नंबर है वो कंपोजिट होते हैं। तो भाई टू एक ऐसा नंबर है जो कि इवन है लेकिन वो प्राइम है, कंपोजिट नहीं है, तो ये बात आपकी False हो गई, ठीक है। स्टेटमेंट जे में कह रहा है the product of two even number is always even. दो आप कोई इवन नंबर ले लो, जैसे हमने टू ले लिया और फोर ले लिया, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या आएगा, एट आएगा, और एट आपका इवन है। एक और एग्जाम्पल ले लो, दो आपको इवन नंबर्स लेने हैं तो हमने सिक्स ले लिया और एट ले लिया, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट होता है और फोर्टी एट आपका इवन है। तो देख लो दोनों केस में या और भी एग्जाम्पल लोगे तो हमेशा आपको पता चलेगा कि ये इवन ही आ रहा है, तो ये बात True है, सही है। Question number थ्री की बात कर लेते हैं, the number thirteen and thirty one are prime numbers, ठीक है, थर्टीन और थर्टी वन दोनों प्राइम नंबर है। Both these number have the same digit one and three. अच्छा दोनों नंबर में आप देखोगे तो डिजिट सेम है, वन और थ्री। ऐसे ही आपको पेयर बताने हैं प्राइम नंबर के सौ तक। कैसे पेयर बताने हैं, कहने का मतलब ये है कि जैसे हमने लिखा थर्टीन, ठीक है, तो बस डिजिट को इधर उधर कर दो, तो पहले वन लिखा है बाद में थ्री लिखा है, पहले थ्री लिख दो बाद में वन लिख दो, थर्टी वन हो जाएगा। तो ये दोनों ही क्या है आपके प्राइम है। तो ऐसा ही आपको नंबर बताने हैं कि एक नंबर लो और उसकी डिजिट को इधर उधर कर दो, तो जो नंबर लिया था वो भी प्राइम और डिजिट को इधर उधर करने पे जो नंबर मिला वो भी प्राइम। तो ऐसी कहानी आपको बतानी है, ठीक है, कि कौन कौन से नंबर होंगे। तो चलिए आपको वहाँ ऊपर देखोगे आप तो कुछ इवन नंबर्स दिए हुए हैं, सॉरी प्राइम नंबर्स का ये पूरा चार्ट दिया हुआ है। जो सर्किल के अंदर है वो प्राइम नंबर्स हैं और जो क्रॉस लगा हुआ है वो आपके नॉन प्राइम नंबर्स हैं। तो डिजिट इधर उधर करने के लिए हमको दो डिजिट चाहिए, जैसे इलेवन ले लिया तो इलेवन में दोनों वन ही वन है। थर्टीन का हमने देख लिया जो दिया ही हुआ है आपको एग्जाम्पल में। सेवनटीन की बात कर लेते हैं, ऐसे आपको जितने भी प्राइम नंबर है उसका चेक करना है, ठीक है। सेवनटीन की हम बात कर लेते हैं, तो हमने लिख लिया यहाँ पर सेवनटीन, तो वन पहले सेवन बाद में, सेवन को हम पहले लिख देते हैं, वन को बाद में लिख देते हैं, तो सेवनटीन आपका प्राइम है। क्या सेवेंटी वन भी प्राइम है? तो यहाँ देखोगे तो ये आपको मिल जाएगा कि सेवेंटी वन हमारा प्राइम है, तो यानी ये पेयर हमारा बन गया, एक हमको मिल गया पेयर, ठीक है।
इसी तरह से और भी आपको देखने हैं। जैसे 19 हो गया, वन नाइन है, क्या नाइन वन भी प्राइम है? देखोगे नाइन वन प्राइम नहीं है, यहाँ क्रॉस लगा हुआ है, तो ये वाला पेयर हमारा नहीं बनेगा। इसी तरह 23 की बात कर लें, टू थ्री है, अगर इसको हम थ्री टू कर दें, डिजिट इधर उधर कर दें, तो क्या ये प्राइम है? देखो 32 आपका प्राइम नहीं है, तो ये पेयर नहीं बना। यानी दोनों ही प्राइम आपको मिलने चाहिए, जो आपने नंबर लिया वो और उसका जब डिजिट इधर उधर करोगे तो वो भी आपको प्राइम मिलना चाहिए। इसी तरह आप चेक करोगे 29 और 92, तो 29 तो प्राइम है लेकिन 92 प्राइम नहीं है। 31 ये तो हमारा हो ही गया था, 31 और 13 ये तो दिया ही हुआ है क्वेश्चन के अंदर। फिर बात कर लेते हैं 37 की, 37 प्राइम है, 73, 7 इधर 3 इधर हो गया, तो 73 भी प्राइम है। तो देखो हाँ सर्किल के अंदर यानी 73 प्राइम है, तो ये एक और पेयर हमारा बन गया। एक हमारा बना था 17 एंड 71, दूसरा हमको मिल गया 37 एंड 73। आगे भी देख लो 41 और 14, 14 तो प्राइम नहीं है तो इसका कहानी खत्म। 43 है, 34 क्या प्राइम है? नहीं, 34 प्राइम नहीं है। 47 तो है, उल्टा कर दो, 74 कर दो इसको, 24 आपका प्राइम नहीं है, देख सकते हो प्राइम नहीं है यहाँ पर। 53 की बात कर लें, 53 प्राइम है, 35 प्राइम नहीं है। 59 इसी तरीके से प्राइम है लेकिन 95 प्राइम नहीं है। 61 है लेकिन 16 प्राइम नहीं है। 67 की बात कर लें, 76 प्राइम नहीं है। 71 और 17 तो हो ही गया था। फिर 73 आपका प्राइम है, क्या 37 प्राइम है? तो ये तो हमारा हो गया था, 37 और 73 तो हमने देख लिया। अब 79 की बात कर लेते हैं कि 79 प्राइम है, 7 पहले 9 बाद में, तो 9 पहले 7 बाद में कर लो, क्या 97 प्राइम है? तो देख सकते हो 97 प्राइम है, यानी एक और पेयर हमको मिल गया, 79 एंड 97। अब इसके आगे आपको नहीं मिलेगा, चेक भी कर सकते हो आप। तो यही तीन है और ये तीन आपका आंसर हो गया, 17 and 71, 37 and 73, 79 and 97, तो यही आपका आंसर है। Question number 4 में कह रहा है write down separately the prime and composite number less than 20। तो 20 से कम जो भी Prime number है और जो composite नंबर है वो आप लिख लो। तो चलिए हम ऐसे लिख लेते हैं कि प्राइम कौन कौन से हो जाएंगे। 1 तो होता नहीं, 2 से स्टार्ट करेंगे, 2 हो गया, 3 हो गया, 5 हो गया, 7 हो गया, 9 नहीं 11 हो गया, 13 हो गया, 17 हो गया और आपका 19 हो गया, ये प्राइम हो गए। कॉम्पोजिट की बात कर लें तो 1 ना तो प्राइम होता है ना कॉम्पोजिट होता है, 2 3 तो प्राइम होता है, 4 हो गया आपका, 6 हो गया, फिर 7 नहीं आपका 8 हो गया, 9 हो गया, 10 हो गया, 11 नहीं आपका 12 होगा, 13 नहीं आपका 14 होगा, 15 होगा, 16 होगा, 17 नहीं 18 होगा और 19 नहीं 20 होगा। तो ये सारे composite numbers हो गए। सॉरी लेस देन 20 हमसे कहा था ना, तो 20 से कम होना चाहिए, 20 को हम नहीं लेंगे। अगर 20 तक कहा होता, अप टू 20 का होता तो 20 को भी लेते, 20 से कम कह रहा है तो 20 से कम 20 तो नहीं ना, तो 20 को हम यहाँ पर नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर, नोट डाउन कर सकते हो।
Question number five की बात कर लेते हैं, what is the greatest prime number between one and ten. बड़ा ही लड्डू क्वेश्चन है ये तो, सबसे बड़ा Prime number बताना है वन और टेन के बीच में, तो वो आपका सेवन है। Question number 6 देख लेते हैं, ये अच्छा क्वेश्चन है, express the following as the sum of two odd primes. तो ये जो आपको नंबर्स दिए हैं ना, इनको आपको कैसे लिखना है कि टू ऑड प्राइम्स का सम के फॉर्म में लिखना है। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। ए वाले पार्ट की बात कर लेते हैं, 44, यानी ऐसे दो नंबर लिखो जो कि आपके प्राइम हो और ऑड हो, उनको जब ऐड करो तो ये आपको 44 मिलना चाहिए। अब वैसे तो बहुत सारे नंबर बन जाएंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ एक ट्रिक बताता हूँ जिससे आप बहुत आसानी से कर लोगे। पहले यहाँ पर मैं कुछ Prime numbers लिख देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो ये कुछ प्राइम मैंने लिख दिए, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्वेश्चन करते हैं, दो ऑड प्राइम आपको उठाने हैं, तो देखो टू ले नहीं ले सकते क्योंकि टू इवन है, इवन प्राइम है। तो ट्रिक ये है कि दो नंबर हमको सेलेक्ट करने हैं ना, तो एक नंबर जो छोटा से छोटा नंबर हो सकता है वो आपको सेलेक्ट करना है, बाकी फिर आइडिया लगा लो दूसरा नंबर कौन सा है। जैसे ऑड प्राइम में सबसे छोटा कौन सा है, थ्री है, तो हमने थ्री ले लिया। अब थ्री में क्या ऐड करें कि फोर्टी फोर आ जाए, आप कहोगे फोर्टी वन ऐड कर दो। ऐसे ना समझ में आए तो जैसे थ्री आपने लिया ना, तो फोर्टी फोर में से थ्री माइनस कर दो तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर आपको फोर्टी वन मिलेगा। इस तरह से भी दूसरा नंबर आप सेलेक्ट कर सकते हो। एक आपको छोटा छोटा लेना है और दूसरा फिर वो तो पता ही चल जाएगा किसको ऐड करोगे तो आपको फोर्टी फोर मिलेगा। थ्री हमको मिल गया, क्या ऐड करें कि फोर्टी फोर आ जाए, ये तो फिक्स होगा ना, तो फोर्टी वन हो गया। तो देखो थ्री भी हमारा ऑड प्राइम है, फोर्टी वन भी हमारा ऑड है और प्राइम भी है, इससे हमको मिल जाएगा फोर्टी फोर। अब और भी नंबर आपके बन सकते हैं, लेकिन हमको क्या करना है, हमको तो आंसर निकालने से मतलब है, तो हम वही मेथड को फॉलो करेंगे जो हमारे लिए आसान होगा। तो एक हमने छोटा छोटा ले लिया, दूसरा आपको पता चल जाएगा। चलिए ये सारा पार्ट हम करेंगे इसमें तो और ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे बी वाले पार्ट की बात कर लेते हैं, चलिए इसका ए वाले का आंसर हम लिख देते हैं कि हमारा क्या है, थ्री प्लस फोर्टी वन। बी वाले की बात कर लेते हैं थर्टी सिक्स। तो जैसे मैंने बताया कि छोटा से छोटा आपको नंबर सेलेक्ट करना है, जो कि कैसा हो, जैसे हमसे कह रहा है ऑड प्राइम ना, तो ऑड प्राइम की बात कर लें तो ऑड प्राइम सबसे छोटा आपका थ्री है, इसमें हम क्या ऐड कर दें, थर्टी थ्री ऐड कर देंगे तो थर्टी सिक्स आ जाएगा। लेकिन थ्री तो ऑड प्राइम है, थर्टी थ्री आपका ऑड है लेकिन प्राइम नहीं है, यानी थ्री प्लस थर्टी थ्री हम नहीं लिख सकते। इस तरह आपको चेक करना पड़ेगा हर बार। तो थ्री के बाद कौन सा आता है, आप कहोगे फाइव। यहाँ देखो Prime number सारे मैंने लिख रखे हैं, तो फाइव और थर्टी वन को ऐड कर लें तो फाइव आपका ऑड प्राइम है, क्या थर्टी वन भी ऑड प्राइम है, तो ये देखो थर्टी वन ऑड प्राइम है, यानी फाइव और थर्टी वन के सम के फॉर्म में हम लिख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फाइव प्लस थर्टी वन। जैसे मैंने बताया कि सिर्फ यही आंसर ज़रूरी नहीं कि हो, और भी आंसर बन सकते हैं, लेकिन आपको तो एक ही आंसर लिखना है तो आप ये लिख दो। इसी तरह सी वाले की बात कर लेते हैं, ट्वेंटी फोर, तो वही करो, सबसे छोटा आपका थ्री है, तो थ्री में क्या ऐड कर दें, आप कहोगे ट्वेंटी वन, लेकिन ट्वेंटी वन आपका प्राइम नहीं है, तो थ्री प्लस ट्वेंटी वन ये हमारा गलत हो जाएगा, ये नहीं बन पाएगा। तो फाइव से ऐड कर लो, फाइव प्लस क्या हो जाएगा, नाइनटीन हो जाएगा। तो फाइव और नाइनटीन ये दोनों ऑड प्राइम है, तो हाँ ये काम बन गया हमारा कि हम क्या लिखेंगे, फाइव प्लस नाइनटीन।
इस तरह डी वाला कर लेते हैं, 18 हमको लिखना है, क्या थ्री प्लस फिफ्टीन, तो फिफ्टीन तो आपका प्राइम नहीं है तो ये नहीं हो पाएगा। फाइव प्लस थर्टीन, तो हाँ ये काम बनना है हमारा कि एटीन को हम क्या लिख सकते हैं, फाइव प्लस थर्टीन। तो फाइव और थर्टीन दोनों ही आपके ऑड प्राइम है, ऑड भी हैं और प्राइम भी हैं साथ ही साथ। तो ये हो गया इसका आंसर, नोट डाउन आप कर सकते हो। Question number seven, give three pairs of prime numbers whose difference is two. आपको क्या करना है, थ्री पेयर्स बताने हैं, यानी जोड़े बताने हैं, दो दो नंबर के ग्रुप्स बताने हैं, किसके, Prime numbers के, जिनका डिफरेंस टू हो, यानी दो प्राइम लो उनका डिफरेंस आपको टू आना चाहिए। ऐसे तीन आपको पेयर्स बताने हैं। यहाँ रिमार्क दिया हुआ है two prime numbers whose difference is two are called twin primes. तो ऐसे जो दो Prime numbers होंगे जिनके जिनका जो डिफरेंस है वो टू आता है, उसे हम क्या कहते हैं, ट्विन प्राइम्स कहते हैं। तो ऊपर देख सकते हो मैंने यहाँ पर Prime numbers लिखे हुए हैं, इन्हीं में से आपको दो Prime नंबर उठाने हैं इस तरह से कि उनके बीच का जो डिफरेंस है वो टू होना चाहिए। जैसे हम यहाँ से थ्री उठा लेते हैं और फाइव उठा लेते हैं, थ्री एंड फाइव, ये दो आपके Prime नंबर हैं, ये एक पेयर बन गया, इनका डिफरेंस टू है, यानी फाइव माइनस थ्री करोगे तो आपको टू मिल जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से और भी आपको सर्च करने हैं। एक पेयर देखोगे आप फाइव और सेवन का आपको मिल जाएगा, ठीक है, यानी दूसरा आपका फाइव एंड सेवन, तो सेवन में से अगर फाइव माइनस करो तो आपको टू मिल जाएगा, डिफरेंस नंबर टू आना चाहिए और प्राइम ही नंबर आपको लेने हैं। और कौन सा मिलेगा, देखो इलेवन और थर्टीन, इनका डिफरेंस भी तो टू होता है, यानी eleven and thirteen, thirteen minus eleven करोगे तो आपको टू मिल जाएगा। तो हमको तीन पेयर बताने थे, एक पेयर ये हो गया, दूसरा पेयर ये हो गया और तीसरा पेयर ये हो गया। इसके अलावा और भी बन सकते हैं लेकिन हमसे तीन ही कहा है, तो आप कोई सा भी तीन लिख सकते हो। जैसे आप आगे देखोगे सेवनटीन और नाइनटीन, ये भी एक पेयर बनेगा, यानी ट्विन ट्विन प्राइम्स बनेंगे। नाइनटीन माइनस सेवनटीन करोगे तो टू आएगा। और आप यहाँ देख सकते हो ट्वेंटी नाइन और थर्टी वन, ये भी बनेगा, फोर्टी वन, फोर्टी थ्री, इस तरह और भी बहुत सारे बनेंगे। कोई से तीन आपको लिख देने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेते हैं, which of the following numbers are prime. तो इनमें से कौन से प्राइम है? तो अगर आप Prime numbers आपको याद होंगे तो बहुत आसानी से आप कर ले जाओगे। जैसे मैं आपसे को रिकमेंड करूंगा कि हंड्रेड तक के Prime नंबर आप याद कर लो, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। नहीं तो आप डिवाइड करके चेक कर सकते हो। जैसे ट्वेंटी थ्री की बात करें ना, तो टू से चेक कर लो, थ्री से चेक कर लो, किससे डिवाइड हो रहा है। अगर वन या खुद यानी जो ट्वेंटी थ्री है इसके अलावा किसी से डिवाइड नहीं हो रहा तो ये प्राइम है। और ऐसा ही आपको मिलेगा, किसी से नहीं डिवाइड होगा। इसीलिए देखो यहाँ पर जो मैंने लिखा था ट्वेंटी थ्री प्राइम है, तो ये प्राइम हो गया। फिफ्टी वन ये आपका वन से भी डिवाइड होगा, फिफ्टी वन से तो हो गई, इसके अलावा थ्री से डिवाइड हो जाएगा। आप डिवाइड करके देख सकते हो ये हमारा फिफ्टी वन है, थ्री वन ज़ा थ्री माइनस करोगे तो टू आ जाएगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, ठीक है। तो थ्री से भी डिवाइड होगा और सेवनटीन से भी डिवाइड होगा। तो अगर दो से ज़्यादा इसके फैक्टर हो गए तो ये प्राइम नहीं रहा। थर्टी सेवन आपका प्राइम है, यहाँ देख सकते हो मैंने लिखा हुआ है। ट्वेंटी सिक्स आपका प्राइम नहीं, क्योंकि ये तो एक even नंबर है, टू से ही डिवाइड हो जाएगा। तो सिर्फ आपके ट्वेंटी थ्री और थर्टी सेवन यही दोनों आपके Prime numbers हैं।
Question number nine की बात कर लेते हैं। Write seven consecutive composite number less than hundred so that there is no prime number between them. सबसे पहली बात, आपको कौन से नंबर लिखने हैं? composite नंबर लिखने हैं। कितने लिखने हैं? सेवन लिखने हैं, और वो कॉन्जिक्यूटिव होने चाहिए, यानी लगातार आने चाहिए, और वो सारे हंड्रेड से कम होने चाहिए, इस तरह से कि कोई प्राइम नंबर उनके बीच में ना आए, यानी लगातार वो कॉम्पोजिट ही नंबर हो। तो ऊपर देख सकते हो, आपको जो बुक में ये दिया हुआ है, एक तरह से टेबल जो दिया हुआ है, इसी में आप देख सकते हो, ठीक है, कि आपका जो सर्किल है उसके अंदर प्राइम नंबर लिखे हुए हैं, और जहां क्रॉस है वो आपके नॉन प्राइम है। अब वन को हटा दो तो बाकी सारे कॉम्पोजिट ही आपके हुए, क्योंकि वन ना तो प्राइम है ना कॉम्पोजिट है। तो आपको सेवन लगातार ढूंढ रहे हैं जहां सात लगातार composite नंबर हों। तो देख सकते हो यहाँ पर आपको फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, ये तीन ही है, उसके बाद प्राइम आ रहा है, कोई प्राइम उनके बीच में ना आना चाहिए, यानी लगातार हो फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, बस यहीं तक बनेगा। यहाँ देख लो ये भी थ्री है, यहाँ देखोगे thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, ठीक है, तो पाँच हो गए, लेकिन हमको सात चाहिए। तो देखोगे यहाँ नहीं, आपको यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह आप चेक करते जाओगे तो एट्टी नाइन के बाद ये ninety, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five, ninety six, यानी ये टोटल कितने हो गए? सेवन हो गए। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो कहाँ से स्टार्ट होगा? नाइन्टी से नाइन्टी सिक्स तक रहेगा, ninety, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five, ninety six. तो ये हो गया हमारा आंसर। Question number टेन की बात कर लेते हैं। Express each of the following numbers as the sum of three odd primes. यहाँ जो नंबर्स आपको लिखे हुए हैं इनको इस तरह से लिखना है कि तीन आप Odd प्राइम ले लो, यानी प्राइम नंबर होने चाहिए और वो Odd होने चाहिए। तो टू को अगर हटा दो, क्योंकि टू ही एक ऐसा even prime number है, तो टू को हटा दो तो बाकी सारे प्राइम नंबर आपको यूज़ करने हैं, यानी यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे आपको तीन Odd प्राइम्स लेने हैं, उनका जब सम करो तो आपको ये वैल्यूज़ मिलनी चाहिए। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पर भी वही टेक्निक जो मैंने आपको एक क्वेश्चन में पहले बताई थी कि ऐसे जब आपको बताना हो कि दो नंबर का सम, टू नंबर के सम वाला हमने देखा था, तो यहाँ थ्री नंबर्स के सम आपको बताने हैं। तो वही टेक्निक लगाओगे जैसे मैंने बताया था कि एक छोटा सा छोटा नंबर ले लो, कौन सा नंबर जो आपको कंडीशन दी है, जैसे Odd प्राइम कह रहा है ना, तो सबसे छोटा Odd प्राइम आप ले लो। अगर टू में है तो एक ले लोगे दूसरा सेट हो जाएगा। अगर थ्री है यानी तीन देखो हमको नंबर के सम बताने हैं, तो ऐसे दो को सेट कर लो तो एक अपने आप निकल आएगा। चलिए मैं करके बता रहा हूँ तो ज़्यादा आपको क्लियर होगा। तो ये कुछ Odd प्राइम्स नंबर मैंने लिख लिए। अब इन्हीं में से किसी तीन को आपको उठाने हैं या इससे आगे का भी आप चेक कर सकते हो, यानी या तो मैं फोर्टी थ्री तक लिख दिया, और भी Odd प्राइम्स नंबर हैं, तो ऐसे तीन को लिखना है, सम करना है और ये वैल्यू आनी चाहिए। तो सबसे छोटा Odd प्राइम हम ले लेते हैं, कौन सा है? थ्री। उसके बाद आपका फाइव आता है, इसको ले लिया हमने। अब अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी होगी तो आप निकाल लोगे कि क्या ऐड कर दें कि ट्वेंटी वन आ जाए। ये वाला पार्ट हम सॉल्व कर रहे हैं क्योंकि थ्री प्लस फाइव आपका एट होता है और एट में अगर थर्टीन ऐड कर देंगे तो ट्वेंटी वन आ जाएगा। अगर कैलकुलेशन आपकी अच्छी नहीं है तो आप क्या कर लो, जो दो नंबर आपने सेट किए हैं उनको ऐड कर लो, इसकी वैल्यू क्या आएगी, एट आ जाएगी। अब इस ट्वेंटी वन में से आप एट को माइनस कर दो, ठीक है, तो आपको यहाँ पर थर्टीन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से भी आप पता कर लोगे कि क्या चीज़ ऐड करें कि ट्वेंटी वन आ जाए।
तो ये आपका थर्टीन आपने ऐड कर दिया तो आपका आ गया ट्वेंटी वन। अब देखो ये सारे ही थ्री फाइव थर्टीन, ये ऑड प्राइम से कि नहीं, थ्री फाइव और ये थर्टीन, इस तरह से आपको लिखना है कि तीनों आपके ऑड प्राइम्स हों, उनका जब हम सम करें यानी उनको ऐड करें तो ये जो नंबर नीचे दिए हुए हैं वो मिलने चाहिए, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। अब बी वाला कर लेते हैं, थर्टी वन हमको चाहिए, उसी तरह करेंगे जैसे मैंने आपको बताया कि थ्री लिख लो, उसके बाद आपका फाइव हो गया, छोटे से छोटे से स्टार्ट करना है तो थ्री प्लस फाइव आपका क्या होता है, एट होता है। तो इस थर्टी वन में से एट को माइनस कर दो तो आपका आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी थ्री क्या है आपका ऑड प्राइम। अगर ऑड प्राइम आए तभी लेना है, नहीं तो फिर से सेटिंग करनी है। अभी देखते हैं किसी क्वेश्चन में अगर होगा तो हम देखेंगे, यानी इसमें हम ट्वेंटी थ्री ऐड कर दें तो इन तीनों को ऐड कर लोगे ना तो आप देखोगे थर्टी वन आ जाएगा। और ये थ्री फाइव ट्वेंटी थ्री तीनों क्या है हमारे ऑड प्राइम है, साइड में लिखा हुआ है देखो सारे ऑड प्राइम मैंने ब्लू कलर से लिख दिए हैं। तो ये भी बन गया। ये तो आसान था कि दो ठो हमने सबसे छोटे वाले उठा लिए और तीसरा वाला हमको माइनस करके मिल गया और सारा ही हमारा खेल बन गया। अब सी वाला देखते हैं कि क्या यहाँ काम बनता है या फिर कुछ हेर फेर करनी पड़ेगी, क्योंकि बिना हेर फेर के आप समझ नहीं पाओगे सही से। तो यहाँ भी हम वही ट्राई करते हैं, थ्री प्लस फाइव तो एट हो जाएगा। अब इस फिफ्टी थ्री में से हम एट माइनस कर देते हैं तो हमारा आएगा, आप देखो थर्टीन में से एट गया तो फाइव बचा और ये फोर, फोर्टी फाइव आएगा। अब ये फोर्टी फाइव हमारा ऑड प्राइम नहीं है, प्राइम नंबर नहीं है, हमको ऑड प्राइम चाहिए, तो ये ऑड प्राइम नहीं है। इसका मतलब ये जो हमने लिखा है ना थ्री प्लस फाइव और फोर्टी फाइव कर दोगे तो आ तो जाएगा फिफ्टी थ्री, थ्री और फाइव ऑड प्राइम है लेकिन ये फोर्टी फाइव नहीं है, यानी फिर हमारा ये गलत हो जाएगा, फिर सेटिंग करनी पड़ेगी, यानी थ्री और फाइव को ऐड करने पे काम नहीं बनना है। तो एक काम करो, थ्री और सेवन को ऐड कर लो, यानी सबसे छोटा हमने ले लिया, दूसरा वाला नहीं सेट बैठ रहा था तो हमने सेवन ले लिया, उसके बाद वाला ले लिया। तो थ्री प्लस सेवन कर लोगे तो आपका क्या होगा, टेन हो जाएगा। फिफ्टी थ्री में से टेन माइनस करोगे तो फोर्टी थ्री आ जाएगा। तो फोर्टी थ्री हम लिख दें तो देखो ये फोर्टी थ्री हमारा ऑड प्राइम है। तो अब हमारी सेटिंग बैठ गई कि अगर three plus seven plus forty three इस तरह लिखेंगे तो हमें फिफ्टी थ्री मिल जाएगा। अब जैसे कि मैंने पिछले वाले क्वेश्चन में बताया था कि ज़रूरी नहीं कि आप इन्हीं नंबर को ऐड करोगे तो ही आपको मिलेगा, और भी नंबर से हो सकता है, लेकिन ये एक ट्रिक से मैं बता रहा हूँ, वरना आप सोचते रहो कि किन तीन नंबर को ऐड करूँ कि ये मिले तो ये मुश्किल हो जाएगा ना। जैसे मैं आपको और भी करके दिखा देता हूँ कि मान लो हमने फाइव और सेवन ले लिया, तो फाइव प्लस सेवन हमने ले लिया तो ये ट्वेल्व हो जाएगा, और फिफ्टी थ्री में से अगर हम ट्वेल्व माइनस करें तो यहाँ देखो ये वन हो गया और ये फोर हो गया, तो फोर्टी वन, तो फोर्टी वन हमारा ऑड प्राइम है, यानी हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं five plus seven plus forty one, तो भी हमको फिफ्टी थ्री मिलेगा। बस ये है कि तीनों जो ऐड कर रहे हैं वो ऑड प्राइम होने चाहिए। क्या और भी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। कैसे हो सकता है? अगर मैं ले लूँ थर्टीन और सेवनटीन, यानी ये थर्टीन हो गया और सेवनटीन, थर्टीन और सेवनटीन को ऐड करोगे तो कितना आएगा आपका, थर्टी हो जाएगा, और फिफ्टी थ्री में से थर्टी माइनस करोगे तो आपका ट्वेंटी थ्री आ जाएगा, और ट्वेंटी थ्री भी तो हमारा ऑड प्राइम है, तो हम प्लस ट्वेंटी थ्री इस तरह से भी लिख सकते हैं, ये भी आपकी फिफ्टी थ्री ही बनेगा, और ये तीनों जो हमने लिया ये तीनों ऑड प्राइम है। तो ये मैंने आपको जस्ट बता दिया कि देखो कोई से भी आप नंबर ले सकते हो कि एक ही ग्रुप नहीं बनेगा, यानी कि सिर्फ वही तीन नंबर आपको नहीं लेने हैं, कोई सा भी ले सकते हो। तो इन तीनों में से इस सी पार्ट के लिए कोई सा भी एक आंसर आप लिख सकते हो, तीनों नहीं लिखना, आपको ये समझाने के लिए बता दिया कि और भी तरीके से हम लिख सकते हैं, कोई एक लिख देना, ठीक है। अब डी वाले की बात कर लेते हैं, सिक्सटी वन हमको चाहिए, तो यहाँ भी वही लॉजिक करते हैं कि थ्री प्लस फाइव कर लो, एट हो जाएगा, सिक्सटी वन में से एट हम माइनस कर दें तो इसको माइनस करोगे तो आपका फिफ्टी थ्री आ जाएगा, और फिफ्टी थ्री आपका क्या है, ऑड प्राइम है। यहाँ पर मैंने नहीं लिखा, लेकिन ऊपर आपके बुक में टेबल में दिया है, तो वहाँ देख सकते हो फिफ्टी थ्री एक प्राइम नंबर होता है और वो ऑड भी है। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं three plus five plus fifty three, तो ये आपका सिक्सटी वन आ जाएगा। इस तरह लिख सकते हो, और भी तरीके से बन सकता है। यहाँ मैं डायरेक्ट आपको लिख के बता देता हूँ कि अगर मैं सेवन प्लस इलेवन कर दूँ और फोर्टी थ्री को ऐड कर दूँ तो ये तीनों हमारे क्या है, ऑड प्राइम है, साइड में लिखा है देख सकते हो, इसका सम भी सिक्सटी वन आएगा। सेवन प्लस थर्टीन करोगे तो ये फोर्टी वन ऐसे भी हो जाएगा, सिक्सटी वन आ जाएगा। तो ये भी देखो मैंने तीन तरीके से लिख के, लिख के दिखा दिया, किसी एक को आपको लिख देना है, ठीक है। तो ये टेंथ वाला भी हमारा हो गया, इसको नोट डाउन कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर इलेवन में ये कह रहा है कि write five pairs of prime number less than twenty whose sum is divisible by five. पांच पेयर आपको लिखने हैं प्राइम नंबर्स के, यानी दो दो के आपको जोड़े बनाने हैं प्राइम नंबर्स के, और वो जो प्राइम नंबर आप लोगे वो ट्वेंटी से कम होने चाहिए। तो उनको जब आप सम करो उनका, तो वो जो वैल्यू आए वो फाइव से डिविजिबल हो, यानी फाइव से डिवाइड हो सके। तो ये बताओ जो नंबर फाइव से डिवाइड हो सकता है वो कैसा नंबर होगा, जो फाइव के टेबल में आता होगा। जैसे फाइव फाइव से डिवाइड हो जाएगा, टेन फाइव से डिवाइड हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, फिफ्टीन भी डिवाइड हो जाएगा, ट्वेंटी भी फाइव से डिवाइड हो जाएगा। तो ये सारे वो नंबर है जो फाइव के टेबल में आते हैं। जो जिसके टेबल में आता है वो तो उसको डिवाइड कर ही देगा ना। जैसे एट टू के टेबल में आता है तो टू एट को डिवाइड कर देगा। तो ये सारे वो नंबर है, और भी आगे आप लिख सकते हो ट्वेंटी फाइव थर्टी, ठीक है। तो ये सारे वो नंबर हैं जो फाइव से डिविजिबल हैं, फाइव डिवाइड कर देगा इन लोगों को। यहाँ एक हिंट आपको दिया हुआ है कि जैसे थ्री और सेवन को ऐड करें तो ये दोनों देखो प्राइम नंबर है और इनको सम कर रहे हैं तो टेन आ रहा है, और टेन आपका फाइव से डिविजिबल है, फाइव टू ज़ा टेन। तो ऐसे आपको पांच पेयर्स बनाने हैं। तो एक पेयर तो देखो हमको देख के ही आइडिया लग जाएगा कि हमारे प्राइम नंबर्स है ना, तो यहाँ ऑड प्राइम की बात नहीं कर रहा, तो टू को भी हम ले सकते हैं। यहाँ ऊपर जो मैंने प्राइम नंबर्स लिखे थे तो उसमें टू भी हम ऐड कर देते हैं। तो देखो हम अगर टू प्लस थ्री लिखें तो टू और थ्री दोनों प्राइम नंबर हैं। एक बात, इनको ऐड करोगे तो आपका फाइव आएगा और फाइव फाइव से डिविजिबल है, फाइव को फाइव डिवाइड कर सकता है। तो एक पेयर तो हमारा ये बन गया टू प्लस थ्री वाला। और देखो जैसे फिफ्टीन है, क्या करें कि फिफ्टीन आ जाए, वही टेक्निक, एक नंबर ऐसा लो जो सबसे छोटा हो। सबसे छोटा प्राइम नंबर आपका कौन सा है, टू है, तो हमने टू ले लिया। इसमें अगर हम थर्टीन ऐड कर दें तो हमारा फिफ्टीन आ जाएगा। इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ कि टू प्लस थर्टीन इक्वल्स कितना होता है, फिफ्टीन होता है, और फिफ्टीन डिविजिबल है फाइव से, फाइव से डिवाइड हो जाएगा।
तो ये हो गया हमारा टू और थर्टीन, एक और पेयर हमारे बन गए। अच्छा ट्वेंटी बनाकर देखो, ट्वेंटी कैसे बनेगा, किन दो प्राइम नंबर को ऐड करें कि ट्वेंटी आ जाए। यहाँ से देखो आपको सेवनटीन और थ्री दिख रहा होगा, तो बस इसी को पकड़ लो, three plus seventeen equals twenty. Three भी प्राइम है, सेवनटीन भी प्राइम है, और इनको ऐड करोगे ट्वेंटी आएगा, जो कि फाइव से डिविजिबल है। अब ट्वेंटी फाइव का ट्राई करो, ट्वेंटी फाइव कैसे आएगा, ये आपको देखना है, सेटिंग भिड़ानी है कि कैसे होगा। अब ज़रूरी नहीं कि ट्वेंटी फाइव ही आपको चाहिए, कोई सा भी नंबर हो सकता है, थर्टी भी ले सकते हो, क्योंकि थर्टी वाला मुझे एक नज़र में दिख गया यहाँ पर कि अगर मैं थर्टीन और सेवनटीन को ऐड कर दूँ तो हमें क्या मिलेगा, थर्टी, और थर्टी डिविजिबल है फाइव से, फाइव डिवाइड कर देगा कि नहीं थर्टी को, फाइव सिक्स थर्टी होता है, और थर्टीन और सेवनटीन दोनों प्राइम है। तो इस तरह से आगे कभी आप देख सकते हो, बस फाइव से डिविजिबल होना चाहिए और इस तरह से हम सेट कर सकते हैं। अच्छा ये थर्टी एक और तरीके से भी आ सकता है, देखो इलेवन प्लस नाइनटीन, इससे भी थर्टी। बस ये है कि आपको क्या दिख गया नंबर, कौन सेटिंग आपको पहले दिख गई, समझ में आ गई। ट्वेंटी फाइव देखो ऐसे भी आ सकता है, टू प्लस ट्वेंटी थ्री, लेकिन हमसे क्या कहा है कि जो दो प्राइम लो वो ट्वेंटी से कम होने चाहिए, यहाँ तो ट्वेंटी थ्री ले लिया तो ये वाली सेटिंग नहीं बैठेगी। तो ट्वेंटी फाइव का तो अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा, दिख नहीं रहा। वैसे आपको ज़रूरी नहीं कि ट्वेंटी फाइव ही लिखना, और भी आप लिख सकते हो, यानी आपको पाँच पेयर चाहिए थे, पाँच पेयर लिख दिए, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात कर लें, फिल इन द ब्लैंक्स. ये वाला कह रहा है कि a number which has only two factor is called up. तो जिसके सिर्फ दो ही फैक्टर होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, prime number. A number which has more than two factor is called, एक से ज़्यादा, दो से ज़्यादा फैक्टर होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, composite number. C one is neither, one क्या है, ना ही प्राइम है और ना ही कॉम्पोजिट। आप पूरा लिख लेना, मैं शॉर्ट में लिख दिया हूँ। वन ना ही प्राइम है और ना ही कॉम्पोजिट है। डी की बात कर लें, the smallest prime number is, सबसे छोटा प्राइम नंबर आपका टू है, स्मॉलेस्ट composite number is आपका फोर है, the smallest even number is two. तो यहाँ अगर हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई।
और भी ट्राइदीज या एक्सरसाइज के क्वेश्चन के सोल्यूशन की वीडियो देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा। पहले वीडियो को लाइक कर लो, उधर लाइक का बटन है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके बगल में एक बेल का आइकन है, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना है। इससे नई वीडियो आते ही आपको मैसेज आ जाएगा। वीडियो के नीचे देखोगे राइट साइड कॉर्नर में एक डाउन एरो का सिंबल बना होगा, वहां आपको क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ देख सकते हो class six maths chapter wise playlist. तो यहाँ पर चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट है, जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है उसके सामने वाले ब्लू कलर पर लिंक करोगे तो वो प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। Okay, thank you.